हेलो डियर स्टूडेंट, अस्सलाम वालेकुम। आज हम बात करेंगे conversion of decimal number system to hexadecimal number system. सबसे पहले हम देखते हैं कि Hexadecimal Number System होता क्या है। पिछले वीडियोस में हमने पढ़ा था ऑक्टल नंबर्स, बाइनरी नंबर और इन नंबर्स की कन्वर्जन की थी हमने कि किस तरह से हम बाइनरी नंबर को कन्वर्ट करते हैं Decimal Number System में और किस तरह से हम ऑक्टल Number System को कन्वर्ट करते हैं बाइनरी Number System में। इस वीडियो में हम बात करेंगे कि Hexadecimal Number System होता क्या है और इसकी जो कन्वर्जन है वो कैसे होती है। Hexadecimal Number System एक ऐसा Number System होता है जिसमें जो है वो टोटल कितने डिजिट होते हैं, 16 डिजिट होते हैं। या अगर हम बात कर लें कि Hexadecimal Number System है उसका जो बेस है वो कितना होता है, 16 उसका जो है वो बेस होता है। जिस तरह से बाइनरी Number System में बेस 2 था, लेकिन Hexadecimal Number System में बेस क्या होता है, 2 होता है। और इसमें टोटल डिजिट 16 होते हैं, 0 से लेके 15 तक। लेकिन एक बात जहन में रखनी है कि 16 is not Hexadecimal number, 16 खुद इंक्लूड नहीं है। टोटल डिजिट 16 होते हैं, उसमें एक 0 आ जाता है और 1 से लेके 15 तक, मीन्स 0 टू 15 तक डिजिट आ जाते हैं, लेकिन 16 खुद इंक्लूड नहीं है Hexadecimal System में। ये चीज़ आपको जहन में रखनी है, ठीक है। आगे बढ़ते हैं कि किस तरह से कन्वर्जन होती है नंबर। और इसके अलावा एक कॉमन चीज़ या इम्पोर्टेंट चीज़ आप इसमें ये बोल सकते हैं कि Hexadecimal Number System में 9 तक तो हम डिजिट लिख लेते हैं, 0 1 2 3 4 5 6 7 8 9, लेकिन जब बात आती है 10 की, 11 12 13 14 15, तो अगर हम Number System में लिखना चाह रहे हैं 1 0, अब हम लिख रहे हैं 10 12 31 3 1, तो ये हमें पता नहीं चल रहा कि हेक्साडेसिमल है या ऑक्टल नंबर है, क्योंकि 1 जो है वो हेक्साडेसिमल में, अब 10 लिखा पड़ा है, हम बोलते हैं इसको 1 0 है, तो ये किस में आ जाता है, हम इसको ऑक्टल नंबर भी बोल सकते हैं। तो ये थोड़ी डिस्टिंग्विश करना या हम बोलते हैं कि इसका फ़र्क करना जो मुश्किल है, इस वजह से क्या किया है कि 9 तक तो डिजिट हम लिख लेते हैं Hexadecimal Number System में, लेकिन जब बात आती है 10 की तो हम क्या करते हैं कि 10 को रिप्लेस कर देते हैं ए से, 11 को रिप्लेस कर देते हैं बी से, 12 को रिप्लेस कर देते हैं सी से, 13 को रिप्लेस करते, कर देते हैं डी से, 14 को ई से और 15 को एफ से। जस्ट ये याद रखना है कि 0 टू 9 तक तो हम डिजिट लिख लेते हैं, लेकिन जब बात आती है 10 की तो हम क्या करते हैं कि इस तरह से डिजिट लिख देते हैं, टेन के लिए ए और ये जो चार्ट बनाया हुआ है इस तरह से, ठीक है। अब हम देखते हैं कि कन्वर्ट किस तरह से होते हैं कि डेसिमल नंबर दिया हुआ है उसको हम कन्वर्ट किस तरह से करते हैं। तो इसके लिए हम क्या करेंगे कि 16 जो है वो बेस है Hexadecimal Number System का, तो हम क्या करेंगे 16 से डिवाइड करेंगे। आइए देखते हैं कि किस तरह से डिजिट कन्वर्ट होते हैं। एक एग्जांपल है हमारे पास, डिजिट है 561 जो कि एक Decimal Number System है, इसको हम कन्वर्ट करने जा रहे हैं Hexadecimal Number System में। तो हम क्या करेंगे कि 16 से इसको डिवाइड करेंगे। 561 को हमने डिवाइड किया 16 से, तो इसको 35 टाइम इसको टेबल लगा, मीन्स 56 पहले लेंगे, 5 को टेबल नहीं लग रहा, 56 है, इसको 3 टाइम 48, अगेन जो है वो 48, और अगेन इस तरह से जो है वो 3 टाइम लगेगा 48, अगेन जो है वो 8 रह जाएगा, तो ये हो जाएगा 81 और 5 16 ज़ा 80 और रिमाइंडर 1 रह जाएगा। अब 35 है, इसको अगर हम 16 से डिवाइड करेंगे तो 2 टाइम लगेगा, टू थर्ड, टू को मल्टीप्लाई करेंगे 16 से तो 32 आएगा, तो 32 होगा तो फिर रिमाइंडर कितना रह जाएगा 3। हमने पहले भी किया था, हम क्या करेंगे जो रिमाइंडर बचे हैं, जो रिमेनिंग डिजिट है उसको हम जो है वो बॉटम टू टॉप तक लिखेंगे। तो ये हमारा Decimal Number System है, इसको अगर हम हेक्साडेसिमल में कर रहे हैं तो ये हमारे पास 2 पहले आया, हम 2 लिखेंगे बॉटम में से, फिर 3, फिर 1। ये अब नंबर था हमारा डेसिमल नंबर, इसको हमने कन्वर्ट कर दिया है हेक्साडेसिमल में। जस्ट क्या करना है, सिंपली आपको डिवाइड करना है, जो रिमाइंडर बचे उसको हम बॉटम टू टॉप लिख देंगे। सेकेंड एग्जांपल इसकी है कि हमारे पास एक डिजिट दिया हुआ है 6395, जो कि Decimal Number System है, इसको जो है वो कन्वर्ट करना है Hexadecimal Number System में। डिवाइड करते हैं, six, 6395 को डिवाइड करेंगे 16 से, तो पहले जो है वो 63 को 3 टाइम टेबल लगेगा, फिर अगेन रिमाइंडर रह जाएगा, फिर उसको हम डिवाइड करेंगे 16 से, तो ओवरऑल अगर हम देखेंगे <clears throat> कि 6395 को जो है वो 16 से डिवाइड करेंगे तो ये 399 टाइम लगेगा और रिमाइंडर 11 रह जाएगा। फिर अगेन जो है 399 को डिवाइड करेंगे 16 से तो 24 टाइम इसको टेबल लगेगा और ये 15 रिमाइंडर रह जाएगा। अगेन 24 को डिवाइड करेंगे 16 से तो हमारे पास रिमाइंडर रह जाएगा 8। अब आते हैं यहाँ पे जो वो अप्लाई होगा कि हमने 10 के लिए ए लिखना है, वो चीज़ यहाँ पे अप्लीकेबल होगी। अब देखो हमारे पास रिमाइंडर कौन सा रह गए हैं, एक 1, 8, 15 और 11। आइए देखते हैं रिमाइंडर हमारे पास 1, 8, 15 और 11। अब इसको हम कैसे लिखेंगे, हमें पता है कि 11 के जगह जो है 11 को हम रिप्लेस करके वहाँ पे लिखेंगे हम 2, सॉरी बी, 11 को हम रिप्लेस करके लिखेंगे बी, 15 को रिप्लेस करके हम लिखेंगे एफ। यहाँ पे मैं आपको दिखाता था ना, इस चार्ट, चार्ट में जो हमने किया था कि 11 के लिए हम बी से रिप्लेस करेंगे और 15 के लिए एफ से रिप्लेस करेंगे। यहाँ पे हम लिख लेते हैं कि 6395, इसको हमने कन्वर्ट किया तो 1 8 और फिर यहाँ पे 15, 15 की जगह पे हम 15 नहीं लिखेंगे, यहाँ पे एफ लिखेंगे और 11 की जो है वो वहाँ पे हम लिखेंगे बी। तो हमारे पास ये डिजिट था, इसको कन्वर्ट किया तो 1 8 एफ बी जो कि एक Hexadecimal Number System में आ गया। अब आपको समझ आ गई होगी कि किस तरह से हम 10 आएगा, 11 आएगा, 12, 13, 14, 15, तो किस तरह से हम ये डिजिट इंग्लिश अल्फ़ाबेट के यूज़ करेंगे। इस वीडियो में हमने ओवरऑल ये सीखा कि Hexadecimal Number System क्या होता है और उसके अलावा इसकी कन्वर्जन किस तरह से होती है। हमने दो एग्जांपल इसके सॉल्व किए और अब नेक्स्ट वीडियो जो हम बनाएंगे वो बनाएंगे कि Hexadecimal Number System से डेसिमल सिस्टम में हम कैसे कन्वर्ट करते हैं। अगर वीडियो आपको पसंद आई हो तो चैनल को सब्सक्राइब करें और इस वीडियो को शेयर करें ताकि दूसरे स्टूडेंट भी इससे बेनिफिट हासिल कर सकें। और अपनी एडवाइस या कोई कमेंट्स वगैरह हो तो कमेंट बॉक्स में लाजमी दीजिएगा। Thank you.